सूरज की पहली किरण के साथ ही अविनाश और रोहित मैदान पर जमा होते। हवा में बेसबॉल की गूंज और लकड़ी की बल्ले की खनक एक परिचित राग छेड़ती। उनकी दुनिया वहीं उस मैदान के घेरे में सिमट जाती। अविनाश तेज गेंदबाज गेंद को आग की लपट की तरह फेंकता, बल्लेबाजों को पसीना छुटाता। रोहित चतुर बल्लेबाज गेंद की चाल भांप लेता, छक्के चौके लगाकर स्टेडियम को तालियां बजाने पर मजबूर करता। जीत हार उनके लिए मायने नहीं रखते थे। खेल का मजा, साथ की खुशी उनका असली लक्ष्य था। हार पर वे एक दूसरे का हौसला बढ़ाते, जीत पर गले मिलकर जश्न मनाते। घुटनों पर घास के दाग, मुंह पर हंसी की लकीर उनकी जिंदगी का अनमोल खजाना थे। एक दिन अचानक अविनाश का हाथ दुख गया, खेलना नामुमकिन हो गया। रोहित अकेला मैदान पर खड़ा हुआ, मायूस। पर अविनाश ने साथ नहीं छोड़ा। वह कोच बना, हौसला देकर रोहित को जीत की ओर बढ़ाया। फाइनल मैच के आखिरी ओवर में स्कोर बराबरी पर था। रोहित ने आखिरी गेंद पर छक्का जड़ दिया, स्टेडियम गूंज उठा। दोनों दोस्त हवा में झूम रहे थे, उनकी आंखों में सिर्फ खेल का जुनून और दोस्ती की चमक झिलमिला रही थी। उनकी कहानी बयान करती है कि दोस्ती ही असली जीत है, चाहे मैदान पर हो या जिंदगी के किसी पड़ाव पर। बेसबॉल की तरह ही जिंदगी में भी उतार चढ़ाव आते हैं, पर साथ में जिद और हौसला रखने से ही हर मुश्किल पार की जा सकती है।